नमस्कार दोस्तों तो आप में से बहुत सारे लोगों ने इस तरह के emails देखे होंगे कि total expense ratio of फला फला mutual fund has been changed, और इस तरह के emails आपके notifications आते हैं अगर आपने mutual funds में invest किया है कि भाईया 1.2 से 1.28% हो गया है expense ratio मैं आपको इतला कर दे रहा हूँ, तो यह expense ratio होता क्या है और क्यों important है आपके mutual fund investment की journey में तो इसे ध्यान से समझते हैं, सबसे पहले तो आप मैं एक example mutual fund लेता हूँ for example here is one fund HDFC balanced advantage fund मैं इसका growth option select करता हूँ तो इसमें आप देख रहे हैं दो funds है regular और direct तो regular fund वो है जो normal mutual funds है जो brokers के थ्रू बेचे जाते हैं तो for example अगर आप online भी purchase करते हैं remat account से तो वो भी आपको online brokerage उसमें जुड़ा हुआ होता है और आपको regular fund ही बेचते है regular mutual funds ही बेचते हैं जिसमें हर साल आपको around 1% और 0.5-1% brokerage आपको लग जाती है लेकिन अगर आप direct mutual fund लेते हैं जो की आप for example grow से या आप जरूधा से लेते हैं तो वहाँ पर आपको direct mutual funds मिलते हैं तो वहाँ पर आप जो भी mutual fund खरीदें तो वहाँ पर आपको direct mutual fund मिलते हैं ओके तो यह direct mutual fund discount brokerage firms like zero dha और grow और इस तरह की companies आजकल बेचती हैं जिनमें कोई brokerage नहीं होता तो हम आजाते हैं अपने topic पे तो यहाँ पर जब आप money control में देखेंगे तो यहाँ पर हमीशा आपको expense ratio mention किया रहता है हर एक mutual fund का ओके तो अगर आप regular पर selected हैं तो यहाँ 1.5% आपको expense ratio है लेकिन अगर आप direct पर selected हैं तो आपका expense ratio देखें 0.87 हो गया याने लगभग 0.7% आपका फाइदा है अब यह expense ratio क्या है इसको हम लोग समझते हैं तो अगर वर्ज कीजिए अगर आप ने 100 रुपे किसी mutual fund house को दिये साल भर में return हुआ 10% तो उस mutual fund को यह बताना है आपको कि आपका total value हो गया है आपके पैसे का 110 लेकिन उस mutual fund house को अपने offices चलाने के लिए अपने staffs को salary देने के लिए अपने mutual fund को advertise करने के लिए इस तरह के खर्चियों के लिए भी कुछ provision रखना होता है इसे ही expense को expense ratio कहा जाता है और हर एक mutual fund के case में यह अलग-अलग होता है तो for example जिस mutual fund को आपने 100 रुपे दिये थे और उस mutual fund ने 10% का return दिया लेकिन वो mutual fund का expense ratio अगर 1 है तो actually में वो आपको यही बोलेगा कि आपको 109 रुपे आपकी नया value ही है याने 9% कहीं return हुआ है और वो 1% automatically मान लिया जाएगा कि वो expense में included है और वो आपका effective return में हर साल एक जितने percent का expense ratio है वो कमी करेगा यानि अगर mutual fund हमें 14% का return दे रहा हुता है लेकिन अगर उसका expense ratio 2 है तो वो actually में हमें 12% का ही return देगा ओके और हमेशा mention कर देगा कि हमारा expense ratio 2% का है तो जहिर सी बात है कि अगर हम कम expense ratio वाले mutual funds खरीदें तो हमें बहुत फाइदा है। तो कम expense ratio वाले mutual funds हम कैसे खरी सकते हैं। पहली बात हमें regular नहीं. direct mutual funds खरीदने हैं, तो direct mutual funds कैसे खरीदसकते हैं, दो तरीके हैं, या तो आप fund house से direct खर दें. जैसे HDFC का mutual fund खरीदना है तो आप HDFC mutual fund की website पे जाकर खरीदें Axis mutual fund की website पे जाकर Axis mutual funds करीदें और या तो आप discount broker firm जैसे ZeroDha या Grow जैसे जो websites हैं वहाँ से आप direct mutual fund खरीज सकते हैं जो आपको regular नहीं direct mutual funds बेचते हैं तो पहला तरीका तो यह हो गया आप देखिए जब मैं regular कर रहा हूँ तो इस ICICI FMCG fund का expense ratio 2.27 है और जब मैं direct कर रहा हूँ तो ICICI potential FMCG fund का expense ratio काफी कम हो जा रहा है देखिए 1.45 यानि लगभग 1% आप बोलेंगे एक परसंट की ही दो बात है क्या फर्क पड़ता है लेकिन आपको मैं एक example से समझाता हूँ अगर आपने फर्च की जिए कि आपने 10,000 रुपे का SIP किया 30 सालों तक और आपका average return वो mutual fund house एक mutual fund house देती 13% और आप अगर देखते हैं कि आप end में आपका कितना amount हुआ तो 4.4 करोण वो amount होगा जो आपको मिलेगा 30 साल बाद फर्च कीजिए कि एक दूसरा fund house है जिसके पास वही portfolio of stocks है जो fund A के पास है तो लेकिन उसका expense ratio सामने वाले fund house से 1% ज्यादा है तो जाहिर सी बात है कि similar portfolio of stock रखने के बावजूद भी इसका annualized return आपका 1% कम हो जाएगा क्योंकि expense ratio 1% ज्यादा है और हम calculate करते हैं तो यह होता है 3.5 करोड तो यानि लगभग 90 लाख लगभग 1 करोड का घाटा हो गया सरिफ 1% के कारण आपको long term में तो जाहिर सी बात है कि expense ratio कम रखने में बहुत फायदा है तो expense ratio कम रखने की एक ट्रिक यह है कि अगर fund size बढ़ा होगा से कि यह इस तरह के fund 52,000 करोड तो अगर यह 0.5% भी expense निगाल लेगा अपने लिए अगर यह 0.5% भी expense निगाल लेगा तो वो लगभग 260 करोड का हो जाएगा और वो बहुत है इसके fund house को manage करेंडा इस AMC को manage करने के लिए sorry, इस mutual fund को manage करने के लिए fund managers को salary देने के लिए address करने के लिए तो इसलिए हमेशा try करें कि fund size बहुत बढ़ा हो और हमेशा मैं direct mutual funds खրेदूँ ना कि regular mutual funds खरेदूँ regular measure fund और direct measure fund पर मैं एक और वीडियो बनाऊगा now अब एक और चीज है अगर आप और भी कम expense ratio चाहते हैं तो आप index fund में निवेश कर सकते हैं जैसे मैं कोई भी nifty 50 fund let's say HDFC nifty 50 या कोई भी index fund, index fund वो fund होते हैं जिन में शायद इसकी बताने की खास ज़रूरत नहीं है जिन जो nifty 50 में निवेश करते हैं और जिन में nifty fixed होता है कि nifty में जितने stocks हैं वो सब इसमें इसमें invested हैं और अगर कोई nifty 50 में जो खराब stock है जो अच्छा performing कर रहा है वो nifty 50 से अपने आप निकल जाएगा और जो अच्छा stock है जो nifty 50 में आ गया है जो इंडिया की top 50 companies में आ गया है वो आ जाएगा तो यह automatically managed fund है जिसमें corruption के chances कम है यह नहीं कि कोई fund manager किसी आदमी से मिल के कोई deal कर ले या किसी CEO से मिल के या किसी managing director से मिल के कि भई मैं तुमारी company में invest कर देता हूँ भाले ही तुमारी company के prospectus चाह नहीं है तो मिर जे sides से इतने पैसे दे देना इस तरह के corruption के chances बहुत कम है तो index fund लेकिन हाँ यह है कि इंडिया में index fund उतना अच्छा perform नहीं करते as compared to कुछ-कुछ regular funds बट यह हमेशा आपको एक अच्छा return दे देते हैं तो index fund के expense ratios हमेशा कम होते हैं यह तो regular का 0.4 है अगर आप direct का देखेंगे तो 0.2% के लगभग होता है जो कि बहुत ही अच्छा है तो आप इस तरह के fund में भी invest कर सकते हैं index fund में करना हमेशा अच्छा है अगर आप direct index fund करेंगे तो expense ratio ना के बराबर होगा समझ लिजे कि आप उन्हीं stocks में invest कर रहे हैं अग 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 नॉमिनल expense ratio आप खर्च कर रहे हैं तो यह था friends यह expense ratio पर मेरा यह video आसा करता हूँ यह आपको पसंद आएगा